गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं नीतीश, आप देख रहे हैं exam trick. Railway A L P परीक्षा दो हज़ार अठारह उन्नीस इंतजार खत्म। जी हां, आर आर बी भुवनेश्वर का जो है मेडिकल और डीवी का जो है फुल रिव्यू आप सभी के डिमांड पे लेके आए हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसा हुआ मेडिकल, क्या क्या चेक हुआ, अनफिट तो नहीं किया। ज़्यादा न समय लेते हुए दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लो, साथ में बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। दोस्तों डीवी और मेडिकल स्टार्टिंग प्रोसेस तो लगभग आपको पता ही हो गया है। एंट्री सबसे पहले होती है, जो आपका रिपोर्टिंग टाइम है, वेन्यू है, वहाँ पर आपको जो रिपोर्टिंग टाइम है उससे थोड़ा पहले आपको पहुँचना है। और एंट्री के समय आपको ई कॉल लेटर जो है वो चेक करते हैं डीवी के लिए, और ओरिजिनल I D जो है, ओरिजिनल आईडी प्रूफ आपका जो है Aadhaar card, PAN card, voter I D वो चेक करते हैं। उसके बाद आपकी एंट्री हो जाती है। फिर जो है C B T one, C B T second और सी बी टी थ्री का जो है बायोमेट्रिक मैच किया जाता है। उसके बाद उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वो प्रोसेस आपका स्टार्ट होता है। इनकेस जिनका बायोमेट्रिक मैच नहीं होता उनको टाइम दिया जाता है, पाँच मिनट सात मिनट बाद फिर से उनको बुलाया जाता है। दस बार बारह बार उनका जो है ट्राई करके कोशिश किया जाता है कि उनका बायोमेट्रिक जो है मैच कर दे। लगभग ऐसे बहुत कम कैंडिडेट होते हैं जिनका बायोमेट्रिक मैच नहीं करता है। इनकेस जिनका मैच नहीं करता उनको जो है फोरेंसिक टेस्ट के लिए भेज देता। अगर आप रियल कैंडिडेट हैं तो बिल्कुल भी डरे नहीं, आपको कभी भी बाहर नहीं किया जाएगा अगर आपका मैच नहीं होता। अगर आपका पॉजिटिव रिजल्ट आता है फोरेंसिक टेस्ट का तो आपका जो है सिलेक्शन होना है। डीवी में दोस्तों आपको जो है ओरिजिनल जितने भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड टेक्निकल हैं वो आपको देने हैं। जो I T I वाले हैं, डिप्लोमा वाले और बी वाले, बीटेक वाले, उनको जो है विथ मार्कशीट जो है ओरिजिनल मांगा जा रहा है। तो इनकेस आपके पास प्रोविजनल है तो भी टेंशन नहीं, बाहर नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो है रिमार्क में डाल रहे हैं तो आपको जो ओरिजिनल है वो सबमिट करना ही करना है। ओरिजिनल और सेल्फ अटेस्टेड जो है जीरोक्स वो सेपरेटली कर लें, अलग कर लें।
अब हम दोस्तों देखते हैं कि O B C, E B C, S T, S T जो सर्टिफिकेट है वो आर आर बी के एनेक्सर में मांगा जा रहा है, जैसा कि आपको बताया गया। और जो ओ बी सी के कैंडिडेट हैं वो डिक्लेरेशन फॉर्म का प्रिंट आउट निकलवा के जाएं और एनेक्सर जो है आर आर बी के रेलवे के ही फॉर्मेट एनेक्सर में बना के जाएं तो आपको बेहतर होगा। वहाँ तो कुछ देर बैठा के ले रहे हैं, लेकिन आपको जो है आपका स्टेट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट का हो वो भी चल जाता है, लेकिन आप जो है रेलवे बना के जाएंगे तो आपको थोड़ी भी परेशानी नहीं होंगे, बैठने के लिए नहीं बोलेंगे।
जैसा कि भुवनेश्वर का भी रिव्यू आया, यहाँ पे भी diploma B BTech production वाले का डीवी नहीं हो रहा है।
उसी दिन
आपको जो है बता दिया जाता है कि आपको ये हॉस्पिटल जाना है मेडिकल के लिए, और आपका मेडिकल मेमो जो है वो भी तैयार कर दिया जाता है और रिपोर्टिंग टाइम भी आपको बता दिया जाता है कि इतने बजे जाना है। जब आप मेडिकल के लिए जाएंगे तो वहाँ आपको रिपोर्टिंग टाइम तो आपका साढ़े आठ बजे और खाली पेट बुलाया जाता है, लेकिन यहाँ से जो मेडिकल के लिए मेमो सेंड करते हैं वो आपको बारह बजे एक बजे तक वो मेमो पहुँचता ही है।
मेडिकल मेमो के बाद जो है आपको उसमें जो है आइडेंटिफिकेशन मार्क्स दो है जो आपको बताने पड़ते हैं। वहाँ पे जो आइडेंटिफाई करते हैं नॉर्मली जो विजुअल हो सके, दिख सके, तो वो आपको दो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आपके देने हैं। उसके बाद जो है ग्रुप में उनको डिवाइड कर दिया जाता है, दस के, पंद्रह के, ग्यारह के, इस तरह ग्रुप में डिवाइड करके वन बाय वन जो है आपको बुलाया जाता है। उसके बाद मेडिकल प्रोसेस में जो आपको स्लिप दिया जाता है, सबसे पहले ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट के लिए एक स्लिप दिया जाता है। वहाँ पे आपको जो है ब्लड टेस्ट जो है सुई चुभा के एक ब्लड सैंपल लिया जाता है, जिससे आपका शुगर टेस्ट होता है। यूरिन जो है आपको एक डब्बा दिया जाएगा जिसमें आपको सैंपल देना है, इससे आपका यूरिन टेस्ट होगा। थर्ड में जो है एक्सरे ऑफ चेस्ट जो है एक्सरे लिया जाता है, जिससे आपके कि चेस्ट के बोन्स, लंग्स और आपके फेफड़े के अंदर जो है कोई डार्कनेस तो नहीं है या कोई ऐसा इशू तो नहीं है चेस्ट में। उसके बाद जो है ई सी जी के लिए आपको स्लिप दिया जाएगा। ई सी जी टेस्ट में घबराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे कैंडिडेट घबरा जाते हैं, जिसके कारण जो है उनका हार्ट बीट बढ़ जाता है और जो ई सी जी रिपोर्ट है वो एबनॉर्मल आता है। तो फिर उनको जो है पंद्रह मिनट बीस मिनट बाद जो है रिलैक्स होने का टाइम दिया जाता है, फिर उनको बुलाया जाता है। तो इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो सोचते हैं कि कैसा मेडिकल होगा, क्या होगा मेडिकल में, वो घबरा जाते हैं। तो बिल्कुल भी घबराए नहीं, नॉर्मल हो रहा है आपका डी वी और मेडिकल, और वहाँ पे जो स्टाफ है वो भी कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। उसके बाद जो है आपका ब्लड प्रेशर टेस्ट होगा, बी पी। इसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं घबरा जाते हैं, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली आप जाएं और डी वी और मेडिकल करवाएं। जो घबरा जाते हैं उनका बी पी जो है हाई दिखाता है, लेकिन घबराने की बात नहीं है। आपका जो है फिर से वो टेस्ट करते हैं चार बार पाँच बार और आपका बी पी जो है नॉर्मल हो जाता है, क्योंकि आप रिलैक्स का टाइम मिलता है और वहाँ पे स्टाफ भी जो आपको कोऑर्डिनेट करते हैं। उसके बाद जो है हाइड्रोसिल टेस्ट होता है, हर्निया टेस्ट होता है, पाइल्स टेस्ट। हाइड्रोसिल में आपको जो है इनकेस आपका टॉर्च जला के वो डिस्टेंस जो है एक मीटर दो मीटर के डिस्टेंस पे ही है, वो देखते हैं कि आपका हाइड्रोसिल बढ़ा है या नहीं। जो हाइड्रोसिल से ग्रसित है उनको जो है टाइम दिया जाता है ऑपरेशन के लिए। फिर हर्निया का जो टेस्ट होता है वो खांसी करा के आपको टेस्ट किया जाता है। पाइल्स का जो टेस्ट है वो भी आपको उठक बैठक और जो है झुक के भी बोला जाता है खांसने के लिए, उससे वो पता कर लेते हैं कि आपका पाइल्स का प्रॉब्लम है या नहीं। इनकेस आपका प्रॉब्लम है तो टाइम दिया जाता है दो से तीन महीने, आप फिर ऑपरेशन करा के फिर से रीमेडिकल करवा सकते हैं। ये टेस्ट आपको जो है बोलते हैं कि आप पैंट खोल दें, तो वहाँ पर जो है आपको पैंट खुलवा के ये सारे टेस्ट किए जाते हैं। इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट है ए एल पी स्टूडेंट के लिए वो आई टेस्ट। इस टेस्ट में अगर आप फेल होते हैं तो यहाँ पे जो है अनफिट तो स्लिप नहीं दिया जाता है, क्योंकि मेडिकल जो है मैक्सिमम वो आर आर बी को सबमिट कर रहे हैं रिपोर्ट। बट जिनका कोई इशू आता है तो यहाँ पे जो है उनको अनफिट ही माना जा जा सकता है, क्योंकि यहाँ से जो है आई विजन टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते हैं। सबसे पहले जो है आई टेस्ट में जो है आपका डिस्टेंस विजन टेस्ट है। यहाँ पे जो है आपको सिक्स मीटर डिस्टेंस पे एक डिस्प्ले रहेगा जिस पे आपको
अस्सी नब्बे डिग्री पे रोटेट करते रहेंगे सी को या अल्फ़ाबेट नंबर को, तो और आपसे पूछेंगे कि वो किस ओर है, किस एंगल से है, किधर का। वहाँ पे जो है आपको six by six, six by nine, six by twelve रहता है। अगर आप जो है जो सबसे छोटे अक्षर में रहता है सिक्स बाई सिक्स, यदि आप वो पढ़ लेते हैं तो बोलते हैं ठीक है आप जाइए, आपका ठीक है। उसके बाद जो है नियर विजन टेस्ट, ये आपका जीरो पॉइंट सिक्स जो है मीटर उतने डिस्टेंस पे आपको बुक या डिस्प्ले रखा जाता है, तो वहाँ पे आपको जो है अल्फ़ाबेट न्यूमेरिकल सेम रहते हैं, वो आपको पढ़ने रहते हैं। अगर आप यहाँ पे भी आप जो है सिक्स बाई सिक्स पढ़ लेते हैं तो फिर आपको बोलते हैं ओके आप जाइए नेक्स्ट टेस्ट के लिए। फिर जो है आपका कलर विजन टेस्ट, यहाँ पे जो है आपको कलर विजन टेस्ट में आपका जो है तीन चार कलर के रहते हैं बुक, उसमें जो है तीन चार कलर पे इमेज जो है छिपे रहते हैं, जैसे अल्फ़ाबेट या न्यूमेरिकल रहेंगे तो वो आपको आइडेंटिफाई करना है कि क्या लिखा हुआ, सेवन लिखा हुआ या ए बी सी डी जो भी है, तो वो आपको आइडेंटिफाई करके बोलते हैं फटाफट, तो वो वहाँ से भी आपको ओके मिल जाता है और नेक्स्ट के लिए बोला जाता जाइए। नाइट विजन टेस्ट में आपको जो है यहाँ पे बल्ब जो है रेड, ग्रीन और आपको येलो, दो तीन कलर के वहाँ बल्ब रहते हैं। वन बाय वन आपको जलाते हैं, एक बार में दो भी जला सकते हैं। वो पूछे जाते हैं आपको एक डार्क रूम में ले जाके कि बोलिए कि किस कलर का बल्ब जल रहा है, तो इससे आपका नाइट विजन टेस्ट होता है। वहाँ पे जो है बड़ा बल्ब भी रहता है और छोटे बल्ब भी रहते हैं कहीं कहीं, तो वो आपको आइडेंटिफाई करना, कलर जो है सेम ही रहता है, रेड ग्रीन येलो, तो वो आपको देखना है कि किस कलर के बल्ब जल रहे हैं। उसके बाद जो है फॉगिंग टेस्ट, कहीं कहीं पे ये फॉगिंग टेस्ट हो रहे हैं और कहीं कहीं पे नहीं हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो भुवनेश्वर जोन में यहाँ पे फॉगिंग टेस्ट हो रहा है, जैसा रिव्यू आया कैंडिडेट से। फॉगिंग टेस्ट में आपको जो है पूरा धुंधला दिखाई देगा, अल्फ़ाबेट जिससे डिस्प्ले है वहाँ पे आपको नंबर नहीं दिखाई देगा, ओनली जो है डिस्प्ले का लाइट दिखाई देगा कि वहाँ पे कुछ रखा हुआ कोई ऑब्जेक्ट। उसके बाद जो है नॉर्मली आपका हेयरिंग टेस्ट होगा, जिस जो आपको डॉक्टर बोलेंगे, एक आपके कान बंद कर दिए जाएंगे, तो आपको जो है सुन के दूसरे कान से वो आपको रिपीट करना है या क्वेश्चन आंसर करते हैं उसका जो है रिप्लाई करना है। सेम प्रोसेस है, दूसरा कान जो है आपका ओपन कर दिया जाएगा और इधर वाला बंद कर दिया जाएगा। उसके बाद फील्ड विजन टेस्ट होता है, जो आपका रेडियस के अंदर जो है आपको बताया जाएगा कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा जाएगा, तो वो आपको ऑब्जेक्ट जो है आइडेंटिफाई करना है कि वो ऑब्जेक्ट क्या है, उसका नाम बताना है। उसके बाद जो है लेजर सर्जरी टेस्ट होता है, जो आपका आंख में जो है एक ड्रॉप डाल दिया जाता है जिससे कि आपको धुंधला दिखाई देगा। आधे घंटे आपको बैठने के लिए बोला जाएगा। उसके बाद जो है आपका लेजर सर्जरी टेस्ट वो मशीन से करते हैं, आपको लेजर से देखते हैं अंदर कि आपका सर्जरी तो नहीं हुआ। उसके बाद जो है नॉर्मली आपका जो है हैंड अप डाउन करके, लेग जो है ऊपर नीचे करके, उठक बैठक करा के, इस तरह जो है आपका नॉर्मली वो टेस्ट करते हैं। फ्लैट फुट और नॉकनी यहाँ पे टेस्ट जो है नहीं किया जा रहा है और नॉर्मली जो है चेक किया जा रहा है। ये सारे कोई इशू नहीं है, किन्हीं को बाहर नहीं कर रहा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you for watching video.